Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. एक बार फिर से आप सबका हमारे इस YouTube channel RK civil services study point पर स्वागत है। तो आज हम लोग बात करेंगे, ये RO/ARO के को टारगेट करके वीडियो बनाया जा रहा है। तो RO/ARO 2016 का Exam जो प्रस्तावित है 20 सितंबर को, उसके लिए ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो ये वीडियो वाक्यांश के लिए एक शब्द, और जो लोग मेंस देने जा रहे हैं PCS MAINS, तो उसमें हिंदी का जो 150 होता है तो उसमें भी विलोम और वाक्यांश के लिए एक शब्द पूछा जाता है। तो और साथ में जो CSAT देंगे 2020 का, उसके लिए भी यूजफुल रहेगा। तो ये हिंदी का वीडियो है और हम लोग कोशिश करेंगे तो हिंदी में जो 60 प्रश्न आते हैं RO/ARO में, तो वो विलोम के हैं और वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि के लिए आता है। फिर वो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द, फिर तत्सम तद्भव विशेषण विशेष पर्यायवाची शब्द। तो ये छह टॉपिक हैं जिससे जो है प्रश्न पूछे जाते हैं RO/ARO में। तो आज हम लोग इस वीडियो में क्या करेंगे, RO/ARO से रिलेटेड जितने भी हिंदी में पूछे गए हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द, सभी एक जगह पे आपको जो है इकट्ठा करके दिया जा रहा है क्वेश्चन आंसर फॉर्म में। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए भी बहुत यूजफुल होगा और इसमें से बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं दोस्तों। 40% आपको रिपीटेड मिल जाएगा अभी तक का जो ट्रेंड रहा है लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश का। तो आइए शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने जो है साइंस की लाइव क्लासेस कई इसमें ली है, उसका प्लेलिस्ट दे दे रहा हूँ, और पॉलिटी लगभग कंप्लीट किया गया उसका प्लेलिस्ट है। और यूपीपीएससी यानी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से अब तक कराए गए का सभी एग्ज़ाम्स का पूरा साल पेपर का एक सेट जो है प्रीवियस ईयर पेपर नाम से जो है यहाँ पे प्लेलिस्ट में दे दिया गया है, आप उसको भी देख सकते हैं। और 2019 के लिए जो PCS के से पहले एक master video current affairs का बनाया था, उसका भी प्लेलिस्ट मैं दे दूंगा, आप उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। और एक Master video अभी जो है current affair RO से पहले आ जाएगा, ठीक है। आइए शुरू करते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द। तो पहला है खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है, तो इसको बोलते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा सी, पाथेय, ठीक है। ये प्रश्न अभी जो है आया है, जो कंप्यूटर प्रोग्रामर का Exam हुआ है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने, उसमें भी आया है, और RO/ARO 2014 में भी ये प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है आधी रात का समय। तो आधी रात के समय को क्या कहते हैं? आधी रात के समय को डी निशीथ कहते हैं, ठीक है। एक तो संध्या होती है, फिर संध्या और मध्य रात्रि, आधी रात के बीच में प्रदोष आता है, ठीक है, प्रदोष आता है, और मध्य रात्रि को क्या कहते हैं? निशीथ कहते हैं, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न है, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए उपयुक्त शब्द। जिसके पास कुछ ना हो उसे क्या कहते हैं? तो बी वाला आंसर हो जाएगा अकिंचन कहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट प्रश्न है, जिसे बुलाया ना गया हो के लिए शब्द क्या होगा? तो इसका सी वाला आंसर हो जाएगा अनाहूत। जिसे बुलाया ना गया हो उसे क्या कहते हैं? अनाहूत। नेक्स्ट है, दिशाएं ही जिसका वस्त्र हो तो उन्हें क्या कहते हैं? दिगंबर कहते हैं, ठीक है। तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा, दिगंबर। नेक्स्ट है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ है तो उसे क्या कहते हैं? बी वाला आंसर सही हो जाएगा, कानीन कहते हैं उसे। अब देखिए ये प्रश्न जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पेट की अग्नि के लिए शुद्ध शब्द कौन सा है? तो ये देखिए पीसीएस में भी आया है मेंस में, और ये RO/ARO 10 में भी आया है, प्री और मेंस दोनों में आया है। तो पेट की अग्नि के लिए क्या बोलते हैं? जठराग्नि बोलते हैं। बड़वाग्नि समुद्र में जो लगती है, दावाग्नि जो है जंगल में। तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पति युक्ता स्त्री जिसका पति साथ में हो तो उसको क्या कहेंगे? सधवा कहेंगे। और जिसका पति साथ में नहीं होता तो मर जाता है तो उसे क्या कहते हैं? विधवा कहते हैं। तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झगड़ा लगाने वाला मनुष्य, इसके लिए एक शब्द क्या होता है? तो नारद होता है। डी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोक्ष की इच्छा रखने वाला के लिए क्या होगा? मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु होगा, ठीक है। जैसे तैरने की इच्छा तितीर्षा होता है, तैरने का इच्छुक तितीर्षु, तो इसी प्रकार मोक्ष की इच्छा रखने वाले को मुमुक्षु कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान, तो इसको कहते हैं नेपथ्य कहते हैं। तो इसका बी वाला आंसर सही हो जाएगा। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान को क्या कहते हैं? नेपथ्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवन में जलाने वाली लकड़ी के लिए शुद्ध शब्द क्या है? तो इसका डी वाला आंसर हो जाएगा सही, समिधा उसको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महल के भीतरी भाग को किस शब्द में जानते हैं? महल के भीतरी भाग में जहाँ रानियाँ रहती हैं तो उसको कहते हैं अंतःपुर कहते हैं। तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा, अंतःपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो किए गए उपकार को मानता हो, तो किए गए उपकार को जो मानता हो उसको क्या कहते हैं? बी वाला आंसर सही हो जाएगा, कृतज्ञ। और जो नहीं मानता है उसको कृतघ्न कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों को सुलाने के लिए गाया जाने वाले गीत को क्या कहते हैं? तो ये तो सब जानते होंगे, उसे लोरी कहते हैं, तो सी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नभ में चलता है के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? खेचर हो जाएगा, ठीक है। जो नभ में चलता है उसके लिए क्या होता है? खेचर हो जाएगा, ठीक है। नभचर भी कह सकते हैं अगर ऑप्शन में होता तो, लेकिन खेचर ज़्यादा सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसे जीता ना जा सके उसके लिए उपयुक्त उपयुक्त शब्द कौन सा है? तो अजय। जिसे जीता ना जा सके उसे क्या कहते हैं? अजय कहते हैं। तो ए वाला आंसर सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस स्त्री का पति जीवित है तो उसके लिए क्या कहेंगे? उसके लिए सधवा कहेंगे। और जिसका पति मर चुका हो तो उसको विधवा कहेंगे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो क्षीण ना हो सके, ठीक है, जो क्षीण ना हो सके, क्षय ना हो सके, तो उसको सी वाला आंसर हो जाएगा अक्षय, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो सब जानता है, जो सब जानता है के लिए क्या हो जाएगा? सर्वज्ञ हो जाएगा, तो इसका डी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण के ज्ञाता को क्या कहते हैं? वैयाकरण कहते हैं। ये वर्तनी में भी खूब पूछता है, वैयाकरण, ठीक है, वैयाकरण, ये शुद्ध वर्तनी हो गई इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बढ़ा चढ़ा कर कहना, किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहना, तो इसका डी वाला आंसर हो जाएगा अतिशयोक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अधिक बोलने वाला व्यक्ति, जो बहुत अधिक बोलता हो तो उसको क्या कहेंगे? वाचाल, और जो कम बोलता हो वो उसे मित व्यय जो है मितभाषी कहते हैं, ठीक है। और जो है जो बोल ही ना मूक बोलते हैं, मूक का वाचाल विलोम होता है, ठीक है, तो इसका डी वाला आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसका इलाज ना हो सके, तो इसका ए वाला आंसर सही हो जाएगा, असाध्य। कहते हैं ना असाध्य रोग, जिसका इलाज ना हो सके उसे क्या कहेंगे? असाध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसके सिर पर चंद्र हो, तो जिसके सिर पर चंद्रमा हो तो उसे क्या कहेंगे? चंद्रशेखर कहेंगे, ठीक है, तो इसका बी वाला आंसर। अगला है, जिसके हृदय में ममता नहीं है तो उसको क्या कहेंगे? निर्मम। जिसके हृदय में ममता नहीं उसको क्या कहेंगे? निर्मम कहेंगे। जिसमें दया ना हो निर्दय उसको कहते हैं, तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगला है, तिलक लगाने में जिस अन्न का प्रयोग होता है, तो तिलक लगाने में अक्षत यानी चावल का प्रयोग होता है, ठीक है, तो इसका बी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिसका जन्म जो है छोटी जाति निचले वर्ण में हुआ हो तो उसको क्या कहेंगे? अंतज, अंत्यज कहेंगे, ठीक है। अंडे से जन्म लेने वाले को अंडज कहते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा, तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाथी की पीठ पर रखा जाने वाला आसन, तो हाथी की पीठ पर जो आसन रखते हैं उसे क्या कहते हैं? हौदा कहते हैं, तो इसका बी वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके, तो उसके लिए क्या हो जाएगा? सी वाला आंसर सही हो जाएगा, अप्रमेय। अगला प्रश्न है, उपनिवेश से संबंध हो जिसका के लिए एक शब्द, तो इसका बी वाला हो जाएगा औपनिवेशिक। नेक्स्ट है अगला, इनमें से एक के लिए प्रयोज्य शब्द है आसूर्यम पश्या। आसूर्यम पश्या मतलब ऐसी स्त्री जो सूर्य भी ना देख सके, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, तो इसका डी वाला आंसर सही हो जाएगा। अगला वाला प्रश्न है, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, उत्तराधिकार में जो संपत्ति प्राप्त होती है उसको रिख्त कहते हैं, रिख्त, ठीक है, रिख्त कहते हैं।
नेक्स्ट अगला हुआ है, गिरा हुआ के लिए एक शब्द क्या होता है? तो इसका ए वाला आंसर हो जाएगा पतित। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्य में से स्वयं सेवक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द, स्वयं सेवक किसको कहेंगे? तो इसका सी वाला आंसर हो जाएगा, जो अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करता है, वॉलेंटियर यानी स्वयं सेवक कहते हैं उनको। अगला प्रश्न है, गुरु के समीप रहकर शिक्षण ग्रहण करने वाले के लिए एक शब्द होता है, तो इसका सी वाला हो जाएगा अंतेवासी। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि ये जब गुरु लिखा रहेगा और उसमें बड़ी मात्रा लगी रहेगी तो गुरु का मतलब शिष्य होगा, ठीक है, कई बार ये भी पूछा हुआ है। और जब ये वाला गुरु लिखा रहेगा छोट छोटा उक मात्रा, तब यहाँ पे जो है गुरु का मतलब होगा लघु, ठीक है, विलोम मैं बता रहा था, ये विलोम, ठीक है, कई बार पूछा है। नेक्स्ट है, अपना उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट ऐसे व्यक्ति के लिए एक शब्द क्या होता है? कृतार्थ होता है, तो डी डी वाला आंसर सही हो। नेक्स्ट है, नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वाले वालों की सूची को क्या कहते हैं? काली सूची, ब्लैक लिस्टेड, तो बी वाला सही हो जाएगा आंसर इसका, बी वाला। नेक्स्ट है, जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है, जिसकी पत्नी साथ में नहीं तो उसको क्या कहेंगे? डी वाला आंसर सही हो जाएगा, विपत्नी कहेंगे उसे। अगला प्रश्न है, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों तो इसके लिए क्या होता है? प्रपर्ण अपर्णा नहीं होगा, बल्कि जो आंसर क्या हो जाएगा, उसका आंसर हो जाएगा डी, अपत हो जाएगा, ठीक है, जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हो तो अपत रहता है, बिना पत्ते। अगला प्रश्न है, तैरने की इच्छा को क्या कहते हैं? तो इसका बी वाला आंसर सही हो जाएगा, तितीर्षा कहते हैं। तैरने की इच्छा को क्या कहते हैं? तितीर्षा, और तैरने के इच्छुक को तितीर्षु कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके के लिए एक शब्द क्या होगा? आज सूर्यम पश्चात। देखिए अभी ये आया था, अभी फिर से आ गया, तो इसका मतलब जब अभी दो चार साल के पेपर ही सॉल्व करने पे रिपीटेड हो रहे हैं तो इसका मतलब हिंदी बहुत रिपीट होता है, तो आप लोग सारे वीडियो को देखिएगा। अगला प्रश्न है, जो युद्ध में स्थिर रहता हो, तो इसका सी वाला आंसर सही हो जाएगा, युधिष्ठिर हो जाएगा। अगला है, जो हमेशा रहने वाला है उसको क्या कहते हैं? तो इसका ए वाला आंसर सही हो जाएगा, शाश्वत कहते हैं उसको। ओके दोस्तों, तो ये रहा जो है आज का वाक्यांश के लिए एक शब्द। अब अगला हमारा वीडियो रहेगा विलोम और फिर उसके बाद पर्यायवाची। तो अभी तक RO/ARO में जो भी आए हुए हैं वो रिपीट, वो सारा जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का जो है सॉल्व आपको दिया जाएगा। इससे आपका टेस्ट भी हो जाएगा और रिवीजन भी हो जाएगा। तो अगले क्रम में आप क्या देखना चाहते हैं उसको हमें ज़रूर बताइएगा। और आपके लिए एक प्रश्न है यहाँ पे कि उसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो जो बहुत अधिक बोलता हो उसको क्या कहते हैं, और जो बहुत कम खर्च करता हो उसको क्या कहते हैं, दोनों का आंसर आप कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.